शाम की चाय के साथ में अगर आपको आलू और प्याज के पकौड़े मिल जाएँ तो चाय का मज़ा हो जाएगा दुगना। इतने टेस्टी हमारे पकौड़े बन के तैयार होते हैं। तो चलिए देर किस बात की बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो आलू और तीन प्याज ले लिया। इनको हम पहले अच्छे से पहले छील लेंगे, उसके बाद में हम करेंगे इनको कट। तो प्याज और मैंने आलू को छील के रख लिया था, अब हम इसको काट लेंगे। तो इस तरह से आलू को हम स्लाइसिस में काट के तैयार कर लेंगे और प्याज को भी काट के इसी तरह से हमें तैयार कर लेना है। तो ये पकौड़े इतने बढ़िया, इतने टेस्टी बन के तैयार होते हैं और मिनटों में बन जाते हैं, ज़्यादा इनमें टाइम भी नहीं लगता और खाने में एकदम मज़ेदार लगते हैं। तो प्याज को भी हम इस तरह से काट लेंगे और सारे आलू और प्याज को हम काट के कर लेंगे तैयार। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे आलू और प्याज को काट के तैयार कर लिया। उसके बाद में यहाँ पे मैंने ले लिया है दो हरी मिर्च। तीखा अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो इसमें आप चार मिर्च भी डाल सकते हैं और बिल्कुल मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के हरी मिर्च डाल दी इसमें। उसके बाद में मैंने ले ली थोड़ी सी कसूरी मेथी, उसको हाथ से कर लिया क्रश और इसमें डाल देंगे। जब भी आप आलू और प्याज के पकौड़े बनाएं उसमें कसूरी मेथी ज़रूर डालें। कसूरी मेथी से इतना बढ़िया स्वाद आता है। उसके बाद में थोड़ा सा मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया, थोड़ा सा धनिया पाउडर और यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया और इसके बाद में मैंने डाल दिया इसमें चार बड़े चम्मच भर के बेसन। अच्छे से मिला लेंगे, बिना पानी के पहले अच्छे से मिला लेना। उसके बाद में हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा तो बस हल्का सा ही इसमें पानी डालना है, ज़्यादा पानी हम इसे नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा घोल हो जाएगा ये पतला। तो अच्छे से इसको मिला लेंगे और जितने पानी की ज़रूरत है उतना ही इसमें हम पानी डाल देंगे। और ये देखिए इस तरह से हमारे आलू और प्याज का घोल बन के हो गया है रेडी। अब हम बनाएंगे इसके अच्छे से पकौड़े। तो यहाँ पर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। अब जैसे ही तेल गर्म हुआ अब मैं इसमें डाल दूँगी ये पकौड़े। तो जब भी आप इसमें तेल में पकौड़े डालें तो एक आलू के ऊपर उस, उसके ऊपर थोड़ा सा प्याज रखें, तब इसमें पकौड़े डालें तो वही हमारे पकौड़े एकदम टेस्टी बनते हैं। अगर आप आलू आलू के बना लेंगे तो वो भी नहीं अच्छा लगेगा। और ये देख सकते हैं कि मैं इसमें किस तरह से ये पकौड़े डाल रही हूँ। तो ये देखिए जितना एक बार तेल में आ जाए उस, उतने ही आप इसमें पकौड़े डाल सकते हैं। उसके बाद में दोनों तरफ से बढ़िया से सेक लेंगे और उसके बाद कुरकुरे होने तक इनको बढ़िया से सेकने के बाद में ही हम निकालेंगे। तो जब एक तरफ से अच्छे सिक जाएंगे तो हम इनको पलट लेंगे। और ये पकौड़े इतने टेस्टी बनते हैं, जो मैंने इसमें कसूरी मेथी डाली है उनका अलग ही स्वाद आता है। तो जब भी आप पकौड़े बनाएं उसमें कसूरी मेथी ज़रूर डालें, एकदम मज़ेदार पकौड़े बन के होंगे तैयार। जब दोनों तरफ से बढ़िया से हो जाएंगे फ्राई, एकदम करारे होने तक हमें अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेना है। उसके बाद में हम निकाल लेंगे प्लेट में। और ये देखिए एकदम मज़ेदार पकौड़े बन के हो गए रेडी। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।